हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Vikas Bansal Academy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज की इस वीडियो में Static GK का पार्ट टू कंप्लीट करवाने जा रहे हैं और इससे पहले पार्ट वन आया था जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन कंप्लीट किए थे और आज की इस वीडियो में पंद्रह क्वेश्चन है, लेकिन पंद्रह क्वेश्चन के साथ साथ आपको खूब सारे क्वेश्चन जो है एक्स्ट्रा आपको करवाए जाएंगे। पहला क्वेश्चन देखिए, which is the highest quality of coal, यानी कोयले की कौन सी जो प्रकार है, कौन सा टाइप्स है वो सबसे बढ़िया क्वालिटी होती है। बच्चों, कोयला जो है प्राचीन समय के अंदर बहुत हजारों साल पहले ज़मीन पर जितने भी जीवाश्म, चाहे पेड़ पौधे हैं या पशु है, पक्षी है, यानी इनके ज़मीन में दबने के कारण ये जो, जो है कोयला बना। और ये जो कोयला जिस प्रक्रिया से बनता है उस प्रक्रिया को कहा जाता है कार्बोनाइजेशन। तो कोयला एक सेडिमेंट्री रॉक कहलाता है। सेडिमेंट्री रॉक का मतलब ऐसी रॉक यानी ऐसी चट्टानें जो कि ज़मीन में दबने के कारण लंबे टाइम तक कार्बोनाइजेशन की प्रक्रिया के दौरान बनती है और इसमें कार्बन मुख्य रूप से पाया जाता है। कोयले में कार्बन के अलावा हाइड्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ये पाया जाता है और जिस प्रक्रिया से कोयला बनता है उसको कार्बोनाइजेशन कहते हैं बच्चों। और ये कोयला जो है ईंधन के काम आता है, जलने के काम आता है और अपनी धरती पर यानी लगभग पैंतीस से चालीस परसेंट तक जो, जो ईंधन का काम है या एनर्जी प्रोड्यूस करने का जो काम है वो कोयले के द्वारा ही कंप्लीट करवाया जाता है। अब कोयले को चार भागों में बांटा जाता है, है ना, जिसमें एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स, लिग्नाइट और पीट, ये चार प्रकार का कोयला होता है। और इसको इस तरीके से बांटा गया कि कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी है। सबसे बढ़िया जो कोयला होता है वो लिग्नाइट होता है, सॉरी एंथ्रासाइट होता है। और एंथ्रासाइट में लगभग पचासी से नब्बे परसेंट जो है कार्बन की मात्रा पाई जाती है। दूसरा बिटुमिन्स, बिटुमिन्स में कहा जाता है सत्तर से अस्सी परसेंट जो है वो कार्बन की मात्रा पाई जाती है। तीसरा लिग्नाइट होता है और सबसे जो इन्फीरियर क्वालिटी या सबसे जो कम क्वालिटी का जो कोयला होता है पीट होता है। और कुछ तो इसको कोयले में इसको गिनते ही नहीं, सिर्फ कोयले की तीन ही प्रजाति को मानते हैं। लेकिन कोयला बेसिकली चार टाइप का होता है, एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स, लिग्नाइट और पीट। और सबसे बढ़िया क्वालिटी का जो कोयला होता है एंथ्रासाइट। और कोयले की जो टाइप्स है सिर्फ इसके कार्बन की मात्रा के अनुसार डिसाइड किया जाता है। और ये जो एंथ्रासाइट है वो चमकीला होता है, ठीक है ना, इसके कारण इसको ब्लैक डायमंड भी कहा जाता है। और ये इंडिया में सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है। और टोटल कोयले का बहुत कम जो भाग है वो एंथ्रासाइट होता है, यानी एंथ्रासाइट बहुत कम जो मात्रा में मिलता है। कुछ और क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। तो एक पॉइंट तो आप कंप्लीट कर पाए हैं कि कोल एक ऑर्गेनिक सेडिमेंट्री रॉक होती है और ये ऑर्गेनिक जो जितने भी अपने ज़मीन के ऊपर वेजिटेबल्स या जितने भी पेड़ पौधे थे इनके ज़मीन में दबने के कारण, है ना, और एक कार्बोनाइजेशन की प्रक्रिया के दौरान ये जो कोयला बना। एंथ्रासाइट सबसे बढ़िया क्वालिटी का कोयला होता है, अप्रॉक्सीमेट 90% इसमें कार्बन होता है। सेकंड बिटुमिन्स, तीसरा लिग्नाइट और लास्ट नंबर का जो होता है वो पीट होता है। झारखंड जो है इंडिया में सबसे ज़्यादा कोयला जो है वो प्रोड्यूसर है, सबसे ज़्यादा जो रिजर्व है कोयले का वो झारखंड के अंदर है। और कोल इंडिया लिमिटेड एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, पीएसयू है, और ये भारत सरकार के अंडर काम करती है और इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता के अंदर। क्वेश्चन आया आपको, कोल इंडिया लिमिटेड का हेडक्वार्टर आपने बताना है कोलकाता। और कोल कैपिटल ऑफ इंडिया जो कहलाती है धनबाद कहलाती है, और धनबाद जो है वो झारखंड के अंदर है। बात करें आसनसोल, ये वेस्ट बंगाल में एक जगह है, आसनसोल एक सिटी है, इसको कहा जाता है सिटी ऑफ ब्लैक डायमंड। कोयले की माइनिंग के कारण इसको सिटी ऑफ ब्लैक डायमंड कहा जाता है। और इसके अलावा the city of brotherhood भी कहा जाता है। क्वेश्चन आया आपको, the city of black diamond या the city of brotherhood किसको कहा जाता है? आसनसोल। आसनसोल कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल। और आसनसोल की डायरेक्ट जो बॉर्डर लगती है वो धनबाद से लगती है, इसलिए ये बिल्कुल झारखंड जो है इसके बिल्कुल बॉर्डर पे लगता है, तो इसलिए इसको कहा जाता है city of black diamond. Coal जो गैस है is obtain during the processing of coal. एक एसएससी के एग्जाम में क्वेश्चन आया कि जब कोयला जब जलता है, प्रोसेसिंग ऑफ कोल होता है, कौन सी गैस निकलती है, तो आपने बताना है कोल गैस, ठीक है। यानी जो गैस, यानी जो भी कार्बन वगैरह जलता है, जो गैस प्रोड्यूस होती है, उसको नाम ही दे दिया गया कोल गैस का। अब बात करते हैं, तो उम्मीद है ये पहला क्वेश्चन आप सभी को समझ आया होगा। तो कोयला जो बनता है ना बच्चों, वो एक प्राकृतिक नेचुरल प्रोसेस से बनता है, या कार्बोनाइजेशन की जो प्रक्रिया होती है पुराने टाइम में जीव जितने भी पेड़ पौधे वगैरह ज़मीन के अंदर दबे और इतने समय के दौरान धीरे धीरे ये प्रक्रिया होती गई, जिसके कारण ये कोयले का रूप ले लिया और कोयले में कार्बन होता है जिसके कारण ये जलता है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे आते हैं students. The finance commission is constituted under which article of Indian constitution? बच्चों फाइनेंस कमीशन जो है आर्टिकल 280 के अंडर कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। आर्टिकल 280 में फाइनेंस कमीशन आता है, वित्त आयोग जिसको कहा जाता है, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई। इसको जो ऐड किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, और चूंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन में इसको ऐड किया गया तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। और फाइनेंस कमीशन जो है बच्चों, स्टेट के बीच में और सेंटर के बीच में जो टैक्सेशन जो रिलेशन है वो इस्टेब्लिश करता है, यानी स्टेट के बीच में और सेंटर के बीच में जो टैक्स का बंटवारा करवाता है वो फाइनेंस कमीशन करवाता है। और स्टेट के बीच में और सेंटर के बीच में जो एक कह सकते हैं फाइनेंस को लेके या टैक्स को लेके जो भी रिलेशन होता है वो फाइनेंस कमीशन सेटअप करवाता है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई आर्टिकल 280 के अंडर। और फाइनेंस कमीशन का जो हेड होता है इसको अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इस टाइम भारत का पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूट किया जा चुका है, जिसके हेड का नाम है एन के सिंह। आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ मैं, ये चा-, 5 मई 2020 को मैं बना रहा हूँ और इस दिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आज के टाइम जो पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन है इसके हेड का नाम है एन के सिंह। और फर्स्ट फाइनेंस कमीशन जो बने थे के सी नियोगी। क्वेश्चन आया आपको, फर्स्ट फाइनेंस कमीशन आपने नाम बताना है के सी नियोगी। और इस टाइम जो, अ, है वो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन है और हेड का नाम है एन के सिंह। और आर्टिकल पूछे फाइनेंस कमीशन का, आपने बताना है आर्टिकल 280। और ये भी क्वेश्चन बहुत बार आता है, सेंटर के बीच में और स्टेट के बीच में टैक्स का बंटवारा कौन करवाता है, तो फाइनेंस कमीशन करवाता है, ना कि फाइनेंस मिनिस्टर। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं बच्चों, बहुत बार ये क्वेश्चन देखने को मिलता है कि washing soda is also known as, washing soda को क्या कहा जाता है? तो बच्चों वॉशिंग सोडा को सोडियम कार्बोनेट कहा जाता है। वॉशिंग सोडा जो है ये सोडियम कार्बोनेट होता है, जिसका फार्मूला जो या केमिकल जो फार्मूला होता है N A two C O three होता है, N A two C O three होता है। और, अ, जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है ये बेकिंग सोडा होता है, ठीक है ना। अगर क्वेश्चन आए आपको बेकिंग सोडा का फार्मूला, आपने बताना है N A H C O three और इसको सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन भी आप सभी को समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं, which river is originates at Amarkantak. बच्चों अमरकंटक एक बड़ा ही होली, बड़ा ही धार्मिक टाउन है और ये मध्य प्रदेश में है। यहाँ पर विंध्याचल और सतपुड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं या जो पर्वत श्रृंखला है, यहाँ पर इनका मिलन होता है। विंध्याचल और जो सतपुड़ा रेंजेस है, इनका जो मीट पॉइंट है वो अमरकंटक है। और यहाँ से कुछ नदियाँ निकलती है इस मीट पॉइंट से, जिनमें नर्मदा, सोन और जोहिला जो रिवर है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन है अमरकंटक कहाँ पे है, तो आपने बताना मध्य प्रदेश में। और अमरकंटक, अ, जो है वहाँ पर दो रेंजेस, माउंटेन जो रेंज है, इनका मीट पॉइंट है, जिसमें विंध्याचल और विंध्या भी कहते हैं इसको, या सतपुड़ा जो रेंज है ये प्रमुख है। और यहाँ से जो नदी निकलती है इसका नाम नर्मदा है, सोन है, जोहिला रिवर यहाँ से निकलती है। तो इसका जो आंसर आएगा आपने बताना है नर्मदा। और क्वेश्चन देखते हैं, ऑप्शन में गोदावरी भी है, तो Godavari is second longest and called the Ganga of South India, emerge from Trimbakeshwar in Maharashtra. देखो बच्चों, गोदावरी जो है दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, क्योंकि गंगा नदी के बाद जो भारत की सबसे लंबी नदी है ना दूसरे नंबर की, वो गोदावरी है। और ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, इसलिए इसको दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है या गंगा ऑफ साउथ इंडिया कहा जाता है। और ये जो इसका जो एमर्ज यानी जहाँ से ये ओरिजिनेट होती है उसका नाम है त्र्यंबकेश्वर और ये महाराष्ट्र में है बच्चों। उसके अलावा Indira Gandhi national tribal university जो है ये अमरकंटक में है। क्वेश्चन आया आपको, Indira Gandhi national tribal university ये कहाँ पे है, तो आपने बताना है अमरकंटक। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। Who was the first women to scale Mount Everest in the world? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वर्ल्ड में सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला कौन थी? बच्चों माउंट एवरेस्ट वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक है, सबसे ऊंची जो चोटी है, सबसे ऊंची जो पीक है उसका नाम है माउंट एवरेस्ट और ये नेपाल में है। नेपाल में इसको सागरमाथा कहा जाता है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागरमाथा कहा जाता है। और वर्ल्ड की पहली महिला जिसने इसको स्केल किया था उनका नाम था जुनको ताबेई और ये जुनको ताबेई जापान की है। ठीक है ना, जुनको ताबेई जापान की थी। और बच्चों जुनको ताबेई सिर्फ माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला नहीं थी, यानी उस वर्ल्ड अपने जो सेवन कॉन्टिनेंट है, जितने भी सात महाद्वीप है, उनकी अलग-अलग जो पीक्स है, हर जैसे अपना एशिया है, एशिया की हाईएस्ट पीक का नाम है आ, माउंट एवरेस्ट, उसी प्रकार ए, अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है, है ना, हर महाद्वीप की एक हाईएस्ट पीक है। और इन सातों के सातों जो जितने भी कॉन्टिनेंट है इनकी हाईएस्ट पीक को बोला जाता है सेवन समिट। और सेवन समिट पर क्लाइंब करने वाली वर्ल्ड की पहली महिला जो है उसका भी नाम है जुनको ताबेई और ये जापान की है। और माउंट एवरेस्ट पर इन्होंने स्केल किया था 16 मई 1975, ठीक है ना, 16 मई 1975 को स्केल किया था, नाम है जुनको ताबेई। दूसरा नाम आता है बछेंद्री पाल। बच्चों बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था, यानी इंडिया की पहली महिला, नाम था बछेंद्री पाल। और वर्ल्ड की सबसे पहली महिला तो आपने बताना है जुनको ताबेई। और बछेंद्री पाल ने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था 23 मई उन्नीस सौ चौरासी। फिर नाम आता संतोष यादव। बच्चों संतोष यादव वर्ल्ड की पहली वो महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था दो बार, लगातार दो बार चढ़ने वाली वर्ल्ड की पहली महिला, नाम है संतोष यादव, एक बार उन्नीस सौ बानवे में और एक बार उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर। फिर बात करते हैं, हाँ जी बच्चों, अरुणिमा सिन्हा, बहुत ही मोटिवेशनल एक पर्सनैलिटी इंडिया के अरुणिमा सिन्हा एथलीट थे, लेकिन एक मिस हैपनिंग हुई इनके साथ, कुछ रॉबर्स ने इन्होंने इनको चलती ट्रेन से धक्का दे दिया जिसके कारण इन्होंने पैर खो दिया। और उसके बाद वर्ल्ड की पहली महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर स्केल किया, वर्ल्ड की पहली एम्प्टी यानी विकलांग महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया, नाम था अरुणिमा सिन्हा। और ये सिर्फ अरुणिमा सिन्हा माउंट एवरेस्ट को स्केल करने वाली पहली महिला नहीं, इसके अलावा इन्होंने माउंट किलिमंजारो, ठीक है ना, और भी बहुत सारे माउंट पर इन्होंने स्केल किया, ठीक है। तो वर्ल्ड की पहली माउंटेनियर एम्प्टी यानी पहली जो विकलांग महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया उनका नाम है अरुणिमा सिन्हा। और इन्होंने साबित कर दिया कि व्यक्ति जो है वो शारीरिक विकलांगता जो है उसके आड़े नहीं आ सकती उसकी सफलता के। अगर वो मन से विकलांग नहीं है ना तो वो कुछ भी कर सकता है। और इसका वर्ल्ड में सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैं मानता हूँ अरुणिमा सिन्हा जी को, जिन्होंने सभी विकलांग लोगों के लिए एक मिसाल बनकर सामने आए और इतनी बड़ी ट्रेजेडी होने के बाद भी इन्होंने हौसला बनाए रखा और आज अपनी एक पहचान बना ली। बढ़ते हैं मालवत पूर्णा, ठीक है। मालवत पूर्णा यंगेस्ट फीमेल है जिन्होंने क्लाइंब किया माउंट एवरेस्ट को 2014 के अंदर और मात्र 13 साल 11 महीने की उम्र में, ठीक है, मात्र 13 साल 11 महीने की उम्र में इन्होंने स्केल किया माउंट एवरेस्ट को 2014 के अंदर। नाम बोलोगे मालवत पूर्णा। अब एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, first persons were to climb Mount Everest, पहले वो इंसान जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था, एक तो नेपाल के थे, नाम था तेंजिंग नोर्गे, और एक थे न्यूजीलैंड के, नाम था एडमंड हिलेरी। क्वेश्चन है आपको कि माउंट एवरेस्ट पर स्केल करने वाले पहले इंसान, तो दो लोग चढ़े थे, एक का नाम था तेंजिंग नोर्गे और एक का नाम था एडमंड हिलेरी। और आज बच्चों तेंजिंग नोर्गे के नाम से इंडिया में एक अवार्ड दिया जाता है, नोर्गे अवार्ड, और ये दिया जाता है एडवेंचर्स और ब्रेवरी के लिए, बहादुरी भरे कार्यों के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। तो अपना जो क्वेश्चन था कि वर्ल्ड की पहली महिला जिसने स्केल किया था माउंट एवरेस्ट, नाम है जुनको ताबेई, और इंडिया की पहली महिला बचेंद्री पाल, और वर्ल्ड की पहली माउंटेनियर एम्प्टी यानी विकलांग महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया अरुणिमा सिन्हा, और संतोष यादव लगातार दो बार चढ़ने वाली माउंट एवरेस्ट पर महिला थी संतोष यादव, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। Which governor general was associated with doctrine of lapse. देखो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है बच्चों, हिस्ट्री का क्वेश्चन है ये। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को कहा जाता है राज्य हड़प नीति। इसके तहत कोई भी प्रोविंस या कोई भी ऐसा राज्य जिसके खुद का कोई वारिस नहीं था, जैसे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, कहते जिनके खुद के कोई वारिस नहीं है उनका सारा का सारा राज्य सरकार के अंडर आ जाएगा, जिसका काफ़ी विरोध हुआ। तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को चलाया था लॉर्ड डलहौजी ने, ठीक है। इसको जो इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड डलहौजी ने किया था। काफ़ी कार्यों के लिए जाने जाते हैं लॉर्ड डलहौजी, जैसे इंडिया में पोस्ट ऑफिस की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी ने करवाई, उसके अलावा रेलवे की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के टाइम हुई। और इनका ओरिजिनल जो नाम था लॉर्ड डलहौजी नहीं था, इनका ओरिजिनल नाम जेम्स एंड्रयू ब्राउन रामसे था। इनका ओरिजिनल नाम जेम्स एंड्रयू ब्राउन रामसे था और इनको लॉर्ड डलहौजी कहा जाता था। He started rail in India on 16 अप्रैल अठारह यानी 1853 में इनके प्रयासों के फलस्वरूप इंडिया में रेलवे की शुरुआत हुई और पहली रेलवे बॉम्बे टू थाने चली थी। पहली जो रेल चली थी बॉम्बे टू थाने चली थी। और पोस्ट ऑफिस का शुरुआत करने का श्रेय भी लॉर्ड डलहौजी को जाता है। He served governor general of India from 12 जनवरी 1848 से 1856, यानी 1848 से 1856 तक ये गवर्नर जनरल रहे। आप अगर हिस्ट्री पढ़ते हो तो आपको तीन चीज़ें जाननी बहुत ज़रूरी है। गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, फिर बना गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और फिर बने वायसराय। यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद गवर्नर जनरल नहीं थे बल्कि वायसराय थे। उससे पहले थे, अगर बात करें गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और उससे पहले थे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। तो इन्होंने governor general of India serve किया 1848 से 1856। He founded public work department in India. आज पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जिसको आप बोलते हैं उसकी शुरुआत भी इंडिया के अंदर लॉर्ड डलहौजी ने की और इनके नाम पर एक टाउन बनाया गया, एक हिल स्टेशन बनाया गया हिमाचल प्रदेश के अंदर जिसका नाम है डलहौजी, जहां पर ये लॉर्ड डलहौजी जो था ये समर रिट्रीट यानी एकांतवास के लिए जाया करते थे। तो क्वेश्चन आया आपको, डलहौजी टाउन किसके नाम पर? लॉर्ड डलहौजी। और ये जो लॉर्ड शब्द था ना, इसका मतलब था ये अपने आप को इंडियंस का स्वामी मानते थे, ठीक है। भारतीय संविधान का आर्टिकल 18 आप सारे देखेगा, उसमें एबोलिश ऑफ टाइटल यानी जो जितने भी टाइटल्स इन्होंने शुरू किए थे उनको ख़त्म कर दिया गया। तो ये आप अच्छे से देखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे लॉर्ड मेयो का भी नाम आया था ऑप्शन के अंदर। Students, Lord Mayo only viceroy था इंडिया के अंदर जिसको अपने ऑफिस में रहते हुए, अपनी अपने पद पे रहते हुए उसको मार दिया गया था। भारत में एक वाइसराय यानी ओनली वाइसराय को ही मारा गया इंडिया के अंदर, सिर्फ एक ही वाइसराय था जिसकी हत्या की गई और उसका नाम था लॉर्ड मेयो। ये इंस्पेक्शन के दौरान थे, पोर्ट ब्लेयर में इंस्पेक्शन पे गए थे, अंडमान निकोबार में जो पोर्ट ब्लेयर है वहाँ पर ये गए थे इंस्पेक्शन के लिए। और उस दौरान एक पठान थे, नाम था शेर अली, और शेर अली ने चाकू घोंपकर इनकी हत्या कर दी लॉर्ड मेयो की। और लॉर्ड मेयो ओनली वो वाइसराय था इंडिया के अंदर जिसको मारा गया। तो ये बहुत बार एसएससी में क्वेश्चन आता कि आ, किस वाइसराय को इंडिया में अपने पोस्ट के यानी ऑफिस में रहते हुए मारा गया, तो आपने बताना है लॉर्ड मेयो। और लॉर्ड मेयो ने इंडिया में जो सेंसस या कह सकते हैं जनगणना की जो शुरुआत थी इंडिया में, वो लॉर्ड मेयो ने करवाई थी अठारह सौ इकहत्तर बहत्तर के दौरान। क्वेश्चन आया आपको, इंडिया में सेंसस की शुरुआत किसने करवाई? लॉर्ड मेयो ने करवाई, ठीक है। और एक लॉर्ड मेयो कॉलेज भी इन्होंने बनाया जो कि आज के टाइम में एक बोर्डिंग स्कूल है और ये अजमेर में बना हुआ है। क्वेश्चन आया आपको, लॉर्ड मेयो कॉलेज कहाँ पे, तो आपने बताना है अजमेर, जो कि राजस्थान के अंदर है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं, तो ये जो छह नंबर क्वेश्चन था इसका जो आंसर आएगा लॉर्ड डलहौजी, जिन्होंने शुरुआत कराई डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स या राज्य हड़प नीति।
और इसके दौरान झांसी जो था इसको हड़पा गया। हाँ जी, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। बहुत ही important question, partition of Bengal यानी बंगाल का विभाजन कब हुआ? आप सभी बता दोगे 1905, लेकिन कुछ डेटा और है इसके, उनको जानना बहुत आवश्यक है। बंगाल 1905 में इसका विभाजन कराया गया और विभाजन का मेन मकसद क्या था? आ, जो डिवीजन हुई या जो इनको अलग किया गया, पार्टीशन किया गया, मेन मकसद था हिंदू और मुस्लिम की एकता को अलग-अलग करना, क्योंकि आ, जो अंग्रेज थे इनका मेन मकसद क्या था? फूट डालो राज करो नीति, ठीक है ना, डिवाइड एंड रूल, ये नीति थी अंग्रेजों की। और भारत में हिंदू और मुस्लिम जो थी वो एकता बहुत थी इन लोगों में, लेकिन 1905 में हिंदू को और मुस्लिम को आधार बनाकर इनका पार्टीशन किया गया बंगाल के अंदर। अब देखते हैं, the partition was occurred on occurred on 16 October 1905। ये पार्टीशन हुआ 16 अक्टूबर 1905 को, लेकिन अनाउंस किया गया था 19 जुलाई 1905। क्वेश्चन आए ना कि पार्टीशन कब हुआ, तो 16 अक्टूबर 1905। अनाउंस कब किया गया? 16 जुलाई 1905। और उस टाइम वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन। उस टाइम जो वायसराय थे भारत के, उनका नाम था लॉर्ड कर्जन। और लेकिन लोगों में इतना विद्रोह भर गया इस दौरान कि इस पार्टीशन को 1911 में जब जॉर्ज पंचम अंग्रेजों का राजा भारत आया, उसको डिसमिस करना पड़ा, यानी इसको रद्द करना पड़ा। इतनी एकता थी। आज हिंदू और मुस्लिम के नाम पे देश लड़ता है, लेकिन वो समय था जब भारत में हिंदू और मुस्लिम की एकता थी। और एक स्लोगन था कि चाहे सिख है चाहे ईसाई है, हिंदू मुस्लिम है, सभी आपस में भाई भाई है, ये स्लोगन चला करता था। आज भी चलता है, जो लोग मानते हैं, जो लोग इस देश को अच्छे से मानते हैं। तो the partition जो हुआ 16 अक्टूबर 1905 को हुआ और अनाउंस हुआ 19 जुलाई 1905 को। और ये वायसराय थे लॉर्ड कर्जन, और पार्टीशन को डिसमिस किया गया 1911 के अंदर। अब एक क्वेश्चन और आता है बच्चों, स्वदेशी मूवमेंट, जिसको आज इंडिया में मेक इन इंडिया कहा जाता है, उस दौरान 1905 में स्वदेशी मूवमेंट चलाया गया कि विदेशों से बनकर आने वाली वस्तुओं का बहिष्कार करो और भारत में बनने वाली चीज़ों का आप लोग उपयोग करो। ये स्टूडेंट्स उस टाइम एक मूवमेंट चला स्वदेशी, और ये चला 7 अगस्त 1905 को, जिसको आज के समय में मेक इन इंडिया कहा जाता है। और उस 7 अगस्त को आज कोमेमोरेट किया जाता है नेशनल हैंडलूम डे के रूप में। आप सभी को पता है 7 अगस्त को हर साल नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। और ये मनाया क्यों जाता है? क्योंकि 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी मूवमेंट चलाया गया था, जिसमें महात्मा गांधी और भी लाला लाजपत राय, काफ़ी जो लोग थे इसमें शामिल थे। तो इसका जो आंसर आएगा, जो ऑप्शन था कि बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ, और जो विभाजन जब हुआ 16 अक्टूबर उस दिन तारीख थी, और विभाजन अनाउंस किया गया उस दिन, सॉरी 16 अक्टूबर को विभाजन हुआ और 19 जुलाई को अनाउंस किया गया था 1905 में, और विभाजन को रद्द किया गया 1911 के अंदर। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। टू A hunger free world, बड़ा ही important question, to a hunger free world यानी भूख से मुक्त जो ये संसार है, किताब लिखी है M S Swaminathan. M S Swaminathan का क्वेश्चन बहुत बार आता है। ग्रीन रेवोल्यूशन का जो संबंध है वो अगर बात करें वीट या अनाज उत्पादन से है, ठीक है, एग्रीकल्चर से, अनाज उत्पादन से है। और भारत में ग्रीन जो रेवोल्यूशन के फादर कहे जाते हैं एम एस स्वामीनाथन, और इन्होंने एक फाउंडेशन बनाया जिसका नाम है M S Swaminathan research foundation, और ये चेन्नई के अंदर है। क्वेश्चन आया आपको, M S Swaminathan research foundation कहाँ पे है? चेन्नई के अंदर है। और इनको कुछ अवार्ड्स भी मिले एम एस स्वामीनाथन को, जिसमें शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड 1961 में मिला, और ये अवार्ड दिया जाता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए। फिर पद्मश्री अवार्ड, पद्मश्री अवार्ड हर साल 26 जनवरी को दिया जाता है, और ये पद्म सीरीज के अवार्ड है जिसमें पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री ये 1954 से शुरू किए गए। अब ये जो अवार्ड है पद्मश्री, ये फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। जैसे सबसे बड़ा भारत रत्न, दूसरा पद्म विभूषण, तीसरा पद्म भूषण और चौथा पद्मश्री। तो पद्मश्री अवार्ड मिला 1967, रेमन मैग्सेसे मिला इनको 1971। और स्टूडेंट्स, रेमन मैग्सेसे एशिया का सबसे बड़ा अवार्ड है। क्वेश्चन है आपको, एशिया का नोबेल अवार्ड किसको कहा जाता है या एशिया का सबसे बड़ा अवार्ड रेमन मैग्सेसे है, और हाल ही में जो मिला है रवीश कुमार को मिला है। तो रेमन मैग्सेसे अवार्ड फिलीपींस से दिया जाता है और फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, क्योंकि रेमन मैग्सेसे जो थे वो फिलीपींस के प्रेसिडेंट थे और इनके याद में ये अवार्ड शुरू किया गया इनके मरणोपरांत। तो रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला 1971 में और पद्म भूषण अवार्ड मिला 1972, जो कि थर्ड हाईएस्ट इंडिया का सिविलियन अवार्ड है। उसके अलावा वर्ल्ड फूड प्राइज मिला 1987 में और पद्म विभूषण मिला 1989 के अंदर। तो क्वेश्चन है आपको, जो बुक है to a hunger free world, आपने बताना है एम एस स्वामीनाथन जो इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर कहे जाते हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन का मतलब कि जो अनाज के उत्पादन में टेक्नोलॉजी का जो इन्होंने यूज़ किया, जिससे अनाज के उत्पादन को बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा बढ़ोतरी मिली और बहुत ज़्यादा अनाज उत्पादन हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। The study of soils is known as, मिट्टी की जो स्टडी है या सॉइल की जो स्टडी है वो क्या कहलाती है? तो आपने बताना है पेडोलॉजी। पेडोलॉजी को जो स्टडी है सॉइल की या मिट्टी के जो स्टडी है साइंटिफिक स्टडी, वो पेडोलॉजी कहलाती है। दो नंबर देखते हैं ऑर्निथोलॉजी। स्टूडेंट्स, ऑर्निथोलॉजी कहती है स्टडी ऑफ बर्ड्स, यानी पक्षियों की जो स्टडी है या बर्ड्स की जो स्टडी है उसको कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी। फिर है वायरोलॉजी। वायरोलॉजी यानी वायरस की जो स्टडी है या जो वायरस है उनका, उनके ऊपर रिसर्च जो है वो कहलाती है वायरोलॉजी, यानी स्टडी ऑफ वायरस। और पोमोलॉजी कहलाती है स्टडी ऑफ फ्रूट्स, यानी फलों की जो स्टडी है या फ्रूट्स की जो स्टडी है उसको कहा जाता है पोमोलॉजी।
क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। Name the first Indian women to fly an aircraft. Aircraft उड़ाने वाली भारत की पहली महिला, नाम था सरला ठकराल, यानी पहली महिला जिनको ये लाइसेंस मिला था एयरक्राफ्ट का, नाम था सरला ठकराल। तो इसका जो आंसर आएगा एक नंबर आएगा। Which country has the highest military expenditures? कौन सा देश मिलिट्री पर सबसे ज़्यादा खर्चा करता है? हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई है, यानी जो स्टॉकहोम स्टॉकहोम जो बेसिक एजेंसी है सिपरी, इन्होंने ये डेटा जारी किया 2020 का, और सबसे ज़्यादा मिलिट्री पे खर्च करता है यूएसए। सेकंड नंबर है चाइना का, थर्ड है इंडिया का, फोर्थ है रशिया का और फिफ्थ है सऊदी अरेबिया का। 2020 का डाटा मैं बता रहा हूँ। सबसे ज़्यादा मिलिट्री पर खर्च करने वाला देश 2019-20 के दौरान यूएसए, सेकंड नंबर का है चाइना, थर्ड का है इंडिया, फोर्थ है रशिया और पांचवा नंबर है सऊदी अरेबिया। तो आंसर आएगा USA. The Arjun award was instituted in which year? Arjun award कब देने शुरू किए गए स्टूडेंट्स? 1961। खेलों में ये अवार्ड दिया जाता है आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए। देखो नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं उनतीस अगस्त, मेजर ध्यानचंद चंद का जन्मदिन होता है, उस दिन नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड दिए जाते हैं, जिनमें भारत में स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड होता है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ये दिया जाता है किसी भी खिलाड़ी को लगातार तीन साल तक अच्छा प्रदर्शन करने के लिए। उसके बाद में सेकंड नंबर का होता है द्रोणाचार्य अवार्ड, जो किसी कोच को बढ़िया कोचिंग के लिए दिया जाता है। तीसरा अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, जो किसी खिलाड़ी को उस साल में बहुत बढ़िया प्रदर्शन के लिए दिया जाता है, ठीक है। और ये देना शुरू किया गया था 1961। अब आप सभी ने बताना है द्रोणाचार्य अवार्ड कब देना शुरू किया गया। कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि द्रोणाचार्य अवार्ड कब देना शुरू किया गया। अब ये फर्स्ट अर्जुन अवार्ड 1961 में मिला और इसकी कुछ लिस्ट आपको दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा और अच्छे से आप इसको याद कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आइएगा। Among the SAARC countries which countries most densely populated? कि सार्क यानी South Asian Association for Regional Cooperation, यानी साउथ एशिया का साउथ का हिस्सा है ना, उसमें जितने भी आठ देश है उनका एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है जिसका नाम है सार्क। और सार्क बना था 8 दिसंबर 1985। सार्क में जो आठ मेंबर कंट्री है, सबसे ज़्यादा डेंसिटी किस देश की है, यानी डेंसिटी का मतलब होता है पर स्क्वायर किलोमीटर में सबसे ज़्यादा लोग किस देश में रहते हैं। तो स्टूडेंट्स पहले बात करते हैं सार्क हेडक्वार्टर इसका काठमांडू नेपाल के अंदर स्थापना हुई थी ढाका बांग्लादेश में, लेकिन इसका हेडक्वार्टर या सेक्रेटरीट जो है वो बनाया गया काठमांडू जो कैपिटल है नेपाल की। आठ मेंबर कंट्री है इसमें, ठीक है ना, जिसमें बात करूं मालदीव है, बांग्लादेश है, भूटान है, श्रीलंका है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, इंडिया है और नेपाल है। ये आठ देश इसके मेंबर कंट्री है।
और सबसे ज़्यादा जो डेंसली पॉपुलेटेड है उस देश का नाम है बांग्लादेश। और सबसे कम नंबर का जो पॉपुलेटेड है डेंसली उसका नाम है भूटान, यानी भूटान की डेंसिटी सबसे कम है। डेंसिटी जिस देश का एरिया कम होगा ना उस देश की डेंसिटी ज़्यादा होगी, और जिस देश का एरिया ज़्यादा होगा उस देश की डेंसिटी कम होती है। अब ये सार्क मेंबर कंट्रीज के बीच में गेम्स ऑर्गेनाइज करवाया जाता है और उसको बोला जाता है साउथ एशियन गेम, और ये 2020 में होंगे कराची पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। 2020 में पूछे आपने बताना है कराची पाकिस्तान। अब बात करते हैं सेक्रेटरी जनरल ऑफ सार्क, इसका सबसे बड़ा अधिकारी सेक्रेटरी जनरल होता है, नाम है इसाला वीराकुन, इसका नाम है इसाला वीराकुन, श्रीलंका से हैं। और सार्क को फाउंडेड किया गया था ढाका, यानी 8 दिसंबर 1985 1985 को इसको फाउंड किया गया था ढाका के अंदर, लेकिन हेडक्वार्टर आपने याद रखना है काठमांडू नेपाल। और वर्ल्ड में पूछे ना सबसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड रीजन कौन सा है, तो आपने बताना है मकाऊ। आज के समय में तो मकाऊ चाइना के अंडर है, लेकिन मकाऊ में सबसे ज़्यादा जो डेंसिटी है और यहाँ पर पर स्क्वायर किलोमीटर में 21,340 लोग रहते हैं। पर स्क्वायर किलोमीटर में 21,340 किलो जो लोग हैं इनका यहाँ पर आंकड़ा है। और सार्क मेंबर कंट्रीज में सबसे ज़्यादा जो डेंसली पॉपुलेटेड है बांग्लादेश, और सबसे कम है भूटान। उम्मीद है ये क्वेश्चन आप अच्छे से कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर 14 पे आओ। Where is Lady Wellington Park? Lady Wellington Park, आपने लोधी गार्डन का नाम सुना होगा दिल्ली के बिल्कुल हार्ट में, ठीक है, खान मार्केट के बिल्कुल पास में ये आ, आ, लेडी वेलिंगटन पार्क है। लेकिन आज इसका नाम लोधी गार्डन है। आज इसका जो नाम है लोधी गार्डन है, जिसको पुराने समय में प्रीवियसली ये जाना जाता था लेडी वेलिंगटन पार्क के नाम से। आपने बताना है दिल्ली के अंदर, ठीक है। अब देखो इसका जो नाम था पहले भारत के जो वायसराय थे लॉर्ड वेलिंगडन, वेलिंगडन के जो पत्नी थी उसके नाम पर इसका पार्क का नाम पड़ा लेडी वेलिंगटन पार्क। आपने बताना है दिल्ली के अंदर। क्वेश्चन नंबर 15 पे आइए सारे। वेर is Jhansi की रानी समाधि, यानी झांसी की रानी जो है लक्ष्मीबाई, उनकी समाधि या टॉम कहाँ पे, उनकी समाधि कहाँ पे बनी हुई है, आपने बताना है ग्वालियर, और ग्वालियर है मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, इनकी जो समाधि बनी हुई है ग्वालियर में बनी हुई है, और ग्वालियर मध्य प्रदेश में। और यहाँ पर तानसेन की समाधि भी है, बहुत ही महान जो संगीतकार थे तानसेन, उनकी समाधि भी ग्वालियर के अंदर है। और ग्वालियर चंबल नदी के किनारे बसा हुआ भारतीय शहर है। और यहाँ पर कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम है। आपको क्वेश्चन आ सकता है कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पे, ग्वालियर में है। और तानसेन की जो टॉम है, यानी जो इनका जो कब्र बना हुआ है वो भी ग्वालियर में बना हुआ है। और जयविलास पैलेस या जयविलास महल, ये भी ग्वालियर मध्य प्रदेश में है। तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की समाधि आपने बताना है ग्वालियर, जो कि चंबल नदी के किनारे बसा हुआ भारतीय शहर है, मध्य प्रदेश में है। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आज जितने भी 15 क्वेश्चन किए हैं आप अच्छे से कर पाओगे। और मैं विश्वास से कहता हूँ, अगर आप एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चंस करते हो सिलेक्टेड से तो एग्ज़ाम आप जो है बढ़िया से क्रैक कर पाओगे और अच्छे से आप जो है इन क्वेश्चंस को रिवाइज करो और अपनी जो तैयारी है उसके अंदर इनको काम में लेके आओ। धन्यवाद।